नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रोसेंजीत और आप लोग देख रहे हैं टेक हेल्प दोस्तों आज हम सिखेंगे के कैसे हम एक पुराने खड़ा डियोबी सर्किट से एक 9 वाट एलेडी पैनल को फूल ब्राइटली जला सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं और सीख लेते हैं दोस्तों इसके लिए सबसे पहले हमें लेना परेएगा एक पुराना खड़ाब डियोबी सर्किट उसके बाद दोस्तों देखिए, DOB सर्किट में यहाँ पर एक L और यहाँ पर एक N लिखा हुआ पॉइंट है. और दोस्तों यह N पॉइंट rectifier के इस spin के साथ और यह L पॉइंट rectifier के इस spin के साथ directly connected है. अब हमें लेना परेगा एक 1.5 UF 400 वोल्ट क्यापसिटर उसके बाद इस क्यापसिटर का कोई भी एक पिन हाम इस एन पॉइंट के साथ ऐसे सोड़ा कट देंगे अब हमें लेना परेगा एक 1M रेजिस्टर उसके बाद इस रेजिस्टर को हम इस क्यापसिटर के ये दो पिन के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे उसके बाद दोस्तों देखिए रेक्टिफायर का पॉजिटिव पिन इस पॉइंट के साथ और रेक्टिफायर का नेगेटिव पिन इस पॉइंट के साथ डाइरेक्ली कनेक्टेड है अब हमें लेना परेगा एक 6.8 UF 250 वोल्ट क्यापसिटर उसके बाद इस क्यापसिटर का नेगेटिव पिन हम इस पॉइंट के साथ और पॉजिटिव पिन हम इस पॉइंट के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना परेगा एक 22 के रेजिस्टर उसके बाद इस रेजिस्टर को हम इस क्यापसिटर के नेगेटिव और पॉजिटिव पिन के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे तो दोस्तों ये छोटा सा प्रोसेस कॉम्प्लीट हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं कर देखते हैं तो दोस्तों इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से इस सर्कित को अपने घर पे बना सकते हैं तो दोस्तों आज इतना ही आप लोगों से फिर बात होगी अगले ट्यूटोरियल में तब तक के लिए बाइ फ्रेंस और थैंक्स पर वाचिंग झालोग झालो आप झालोगों से सर्किट कर दोगते हैं